हम बात करते हैं कि ये सब चेंजेस जब हम अपने business में लेकर के आते हैं, ये सब चेंजेस जब हम अपने business में लेकर के आते हैं, तब टीम में क्या होता है। ये हमारा पहले का रिवीजन हो गया। सो <clears throat> आज का जो ये शुरू करते हैं, change management for team and जो है पार्टनर्स के साथ भी। काफी लोग ऐसे हैं यहां पर जो पा-, जिनके पार्टनर्स हैं और पार्टनर्स यहां पर जो है वो नहीं आते हैं। पार्टनर्स ने Life Champions Ecosystem नहीं ज्वाइन किया है, आ, आपने किया है और आपका पार्टनर यहां पर नहीं आते, तो सोच में एक धीरे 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 सोच में एक डिफरेंस, मैं नहीं बोलता कि कोई किसी की सोच अच्छी किसी की खराब है, पर एक सोच में डिफरेंस जो है वो आने लगता है। आपकी टीम यहां पर नहीं आ रही है, आप अटेंड कर रहे हैं और आप अटेंड करके अपनी टीम के ऊपर में वो चेंजेस जो है वो लगा रहे हैं। तो अगेन ये जो Change Management है बहुत सिंपल, एकदम सिंपल ग्राफ है कि उसके चार stages होते हैं। ये वो स्टेज है, ये वो स्टेज है जिसमें आप अभी हैं, you are in this stage at present. जब आप बोलते हैं कि ये SOP लिखो, ये मार्केटिंग ये करो, ये मार्केटिंग हमारा व्हाट्सएप पे ये मैसेज जाना चाहिए, इस पे ये मैसेज जाना चाहिए, हम, हम, आ, हमको जो है कस्टमर्स का डेटाबेस बनाना है, ये सब बनाना है, तो सब लोग जो है एक बार जो है वो हिल जाते हैं। हम उनको वही करने के लिए बोल रहे हैं जो पहले से कर रहे हैं। हम बस यही बोल रहे हैं भैया इसको लिख डालो, एक आदर्श स्थिति को लिख डालो। लेकिन चूंकि सालों से ये सीधी लकीर जो है वो चली आ रही है, अब अगेन यहां पर जो है जोन ऑफ DISRUPTION होता है। लोगों को लगता है यार यार हम क्या करें क्या करें, वो नए आइडिया को रिजेक्ट करने की कोशिश करते हैं। जोन ऑफ DISRUPTION में इमोशंस हाई हो जाते हैं कि यार अब मैं काम करूं या ये करूं क्या करूं, emotions run high and result suffer. यहां पर चूंकि अब आपने ये डाल दिया, आप में से जिन लोगों ने आईएसओ 9000 अप्लाई करने की कोशिश की होगी, एग्जैक्टली यही हुआ होगा। जब भी आप कोई सॉफ्टवेयर चेंज करते हैं एग्जैक्टली इसी प्रकार का होता है कि लोग जो है वो हिल जाते हैं, लोग परेशान हो जाते हैं, लोग पुराने वाले अपने comfort zone में जाना चाहते हैं। This is completely out of comfort zone और यहां पर जोन ऑफ DISRUPTION आ जाता है। ठीक है, यहां पर जोन ऑफ DISRUPTION जो uh, वो आ जाता है, यहां पर zone of disruption. So again यहां पर परफॉर्मेंस जो है वो टेम्पररीली डिप हो जाता है, और परफॉर्मेंस जब डिप हो जाता है तो this is the tipping point. और मैं आपको बता रहा हूं, मैंने कितने, जब मैंने सॉफ्टवेयर चेंज किया, जब मैंने ये सब किया, जब मैं ऑफलाइन से ऑनलाइन गया ट्रेनिंग के लिए, again so many phases of disruption I have seen कि मुझे पता है कि यहां पर जोन ऑफ disruption में टेम्पररी परफॉर्मेंस अफेक्ट होगा, टेम्पररीली कुछ कस्टमर्स जो है वो नाराज होंगे, टेम्पररीली एक दो टीम मेंबर्स हमारे छोड़ के जा सकते हैं, टेम्पररीली कि सर इतना अच्छा तो चल रहा था, अभी देखिए क्या हुआ, ये क्या हो रहा है सर, देखिए ना ये ठीक से हो रहा है, ना ये, ना वो ठीक से हो रहा है। ये सब आपके टीम के साथ में होगा जब भी आप कोई नया सिस्टम या नया एसओपी लगाने की कोशिश करते हैं। ये ना सिर्फ आपके यहाँ होता है, ये मेरे यहाँ भी होता है, दूसरे के यहाँ भी होता है। लेकिन जस्ट आपको एक कॉरोलरी दे रहा हूं, लेट मी जस्ट एक सिंपल आपको एग्जाम्पल दे रहा हूं कि जब हम अपने घर में व्हाइट वॉश करते हैं तो क्या होता है। एनीवन कैन टेल क्या होता है जब हम अपने घर में व्हाइट वॉश करते हैं? हमने पूरा बीड़ा उठाया कि भाई चलो दिवाली है और पूरे घर का व्हाइट वॉश हमको कराना है, तो क्या होता है मुझे बताइए, क्या स्थिति रहती है? Anyone would like to say? Anyone would like to say? Okay Mahavir ji बोलिए,
सर एक बार तो पूरा अपन करेंगे तो एक बार पूरा घर में बखेरा हो जाएगा।
बोलिए।
और
हाँ, पूरे घर में बखेरा हो जाएगा। ये टिपिकल बढ़िया बिहारी वर्ड मेरे को सुनने को जो है वो मिला है, नॉर्थ इंडियन वर्ड सुनने को मिला है कि बखेरा खड़ा हो जाएगा, बखेड़ा जिसको हम बोलते हैं। आप सोचिए कि किचन में अगर किचन में अगर पेंटिंग हो रही है, व्हाइट वॉश हो रहा है, तो किचन की क्या हालत होगी? खाना नेचुरली बेडरूम में बन रहा है, बेडरूम का ये हो रहा है तो हम सो कहाँ रहे हैं, हम ड्राइंग रूम में सो रहे हैं, हो सकता है स्टोर रूम में सो रहे हो। स्टोर रूम का ये होता है तो स्टोर रूम का पूरा सामान जो है वो घर में रखा रहता है। पूरा ओवरऑल घर की क्या स्थिति होती है जब हम व्हाइट वॉश करते हैं? तो क्या ये कहना उचित होगा कि यार क्या तुम कर रहे हो यार, देखो घर की क्या हालत होगी, घर की क्या स्थिति होगी, ये यहाँ पे कहाँ बैठ के खाएंगे कोई भरोसा नहीं, कहाँ बैठ करके कहाँ पे सोएंगे भरोसा नहीं है, आज यहाँ खाया कल वहां खा रहा है, खाना भी ठीक से बन नहीं पा रहा है क्योंकि कौन सा सामान कहाँ रखा हुआ। Is it right to say this? Is it okay to say this? No, this is the typical zone of disruption में हम आ चुके हैं, जहां पर हमको लगता है यार ये कब खत्म होगा, कब ये होगा, पर धीरे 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 उसके बाद में क्या होता है। चलिए घर की व्हाइट वॉशिंग का ही एग्जाम्पल लेकर के मैं करता हूं और आप अपने टीम मेंबर्स को भी यही एग्जाम्पल देकर के उनको सांत्वना दे सकते हैं कि उसके बाद में धीरे से जोन ऑफ एडॉप्टेशन में हम आते हैं। Now this point, this lower point is the most important point. यहां पर कहीं पर ये जो एरो है, ये जो आपको एरो दिख रहा है, ये वो एरिया है जहां पे अधिकतर लोग इसको छोड़ छाड़ के वापस यहां पर चले जाते हैं, वापस यहां पर चले जाते हैं। जबकि पता है कि कुछ अच्छा हो रहा है, जबकि पता है कि वो ट्रेनिंग में जो कुछ अच्छा सिखाया गया था मेरे टीम के हित के लिए, मेरे आ, मेरे लोगों के हित में, business के हित में, सबके हित में है ये, ठीक है। पर यहां पर ये जो है ये वापस चले जाने की प्रवृत्ति अगर हो गई तो समझो कि आपका फिर पूरा का पूरा, फिर आप कभी भी कोई दूसरा इनिशिएटिव नहीं ले पाएंगे। You will never be able to take any new initiative. अगर आप यहां पर मात खा गए, मार खा गए। और टीम तो आपकी चाहेगी, सब पूरे टीम मेंबर्स तो नहीं, लेकिन कुछ लोग तो चाहेंगे वापस comfort zone में आना। सर ये तकलीफ हो रही है, वो तकलीफ हो रही है, एग्जैजरेट करके आपको बताएंगे, बड़ा चढ़ा के आपको बताएंगे। आपके, आ, आपके कस्टमर्स भी जो है ये करके, सर ये दुकान का क्या हाल, क्या हाल कर दिया आपने, पहले तो आते थे तो हम ऐसा होता था, ये होता था। अगेन एक लीडर जो होता है इन सब चीजों को समझ करके, याद रखिए अगर दुनिया में हमको ऑर्डर लाना है, दुनिया में ऑर्डर लाना है से मेरा मतलब दुनिया को जो उथल पुथल हो गई है दुनिया में, पूरा जो है दुर्जनों का राज हो गया, राक्षसों का राज हो गया है, तो दुनिया को फिर से नॉर्मल एक हायर लेवल पे ले जाने के लिए किसी न किसी विष्णु के अवतार को आना पड़ेगा और एक महायुद्ध होगा, और वो महायुद्ध में कुछ लोग मरेंगे, कई लोग मरेंगे, पूरा डिस्ट्रक्शन होगा, पता नहीं क्या होगा, लेकिन उसके बाद की जो स्थिति है, ये जोन ऑफ BETTER PERFORMANCE में हम आएंगे, एक बेहतर दुनिया बनेगी, एक बेहतर वर्ल्ड बनेगा। और ये हर बार विष्णु का अवतार आता ही है किसी न किसी रूप में। त्रेता युग में श्री राम आए थे और रावण को जो है वो हराया था, और वो भयानक युद्ध जो हुआ था, ठीक है, उसके बाद में फिर राम राज्य की स्थापना हुई। वो जब द्वापर युग में जब कृष्ण आए और कृष्ण ने तो और भी बड़ा महाभारत का ये भयानक युद्ध छेड़ा, वो सब यही था, zone of disruption, zone of disruption वाला एरिया था वो, जहां पर भयानक युद्ध हुआ। तो क्या हम ये बोल सकते हैं कि आपने तो युद्ध करा दिया, आपने तो इतने लोगों को मरवा दिया, आपने तो इतने लोगों को, पहले ही ठीक था, ठीक है, कुछ राक्षसी प्रवृत्तियां थी लेकिन ठीक था, लेकिन नहीं, एक लीडर हमेशा जानता है कि पहले ये डिप होगा ही होगा, लॉन्ग टर्म में सुख पाने के लिए ये डिप जो है, देखिए इसका, इस शेप का एग्जैक्टली अपोजिट जो है ये शेप है। धीरे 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 लोग एडॉप्ट होने लगेंगे, एक्सेप्टेबिलिटी बढ़ने लगेगी, नए सॉफ्टवेयर के लिए एक्सेप्टेबिलिटी बढ़ने लगेगी, अगर आप टैली 9 डालते हैं तो उसकी एक्सेप्टेबिलिटी होने लगेगी, और फिर जोन ऑफ BETTER PERFORMANCE में ये ग्राफ ऊपर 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 जो है वो जाता रहेगा। यहां पर आपकी लीडरशिप की, यहां पर आपकी लीडरशिप की यह है कि इस पॉइंट पर आप अपना हौसला मत खोइए। कुछ लोग जाते हैं तो जाने दीजिए, हो सकता है वो बाद में वापस आ जाएंगे, नए टीम मेंबर्स डायरेक्टली नए सिस्टम से जो जुड़ेंगे और आप धीरे-धीरे जोन ऑफ ADOPTION से यहां पर जाएंगे। इसके एक दो और एग्जांपल्स मैं आपको दिखा रहा हूं। ये किताब जो मैं आजकल पढ़ रहा हूं और मैंने कई बार आपको रिकमेंड की है, इट्स अ फैंटास्टिक बुक। इस किताब का नाम है प्रिंसिपल्स बाय रे डैलियो। प्रिंसिपल्स, ये किताब ये अनफॉर्चुनेटली हिंदी में शायद अभी नहीं आई है, रे डैलियो। यहां पर देखिए वो क्या बताते हैं।
हम्म, उनसे मैं बताऊंगा, बिकॉज ये क्यों, ये क्यों कांस्टेंट चेंज की हमको आदत होनी चाहिए, क्योंकि दुनिया चेंज हो रही है मेरे भाई, मेरे भाइयों और बहनों, दुनिया चेंज हो रही है और इसीलिए हमको ये चेंज अडॉप्ट करना पड़ेगा। स्टेजेस ऑफ इन्वोकिंग चेंजेस, हम ना बर्फ की तरह एकदम कड़क बन गए, मतलब कुछ लोग तो फ्रिज का बर्फ ही नहीं, बिल्कुल साइबेरिया का बर्फ बन गए हैं, बिल्कुल इतना कड़क, इतना कड़क बर्फ, मतलब इतने ज्यादा अपने comfort zone में कि थोड़ा भी अनफ्रीज। ये जो पहले इसको अनफ्रीज जो है हमको करना पड़ेगा। ये जो अनफ्रीज होता है, अभी जो हमने पिछले, अ, स्लाइड में जो देखा था, this is the stage of unfreezing. ये साइबेरिया का बर्फ है, STATUS QUO में बैठा है, इसको चेंज करना है, ये अनफ्रीज का जोन है। और ये अनफ्रीज हो करके ये ऐसी स्थिति में पहले आता है जहां पर ना वो ठीक से पानी है ना वो ठीक से बर्फ है। ये समथिंग लाइक दिस। ये बच्चे बड़े शौक से खाते हैं, हम भी खाते हैं। हम्म, दिस इज, ये ना पूरा सॉलिड है, ये ना पूरा लिक्विड है, ये स्थिति। और इस स्थिति में, ये ट्रांजिशन फेज में जिंदगी भर रहने की आदत हमको डाल लेनी है, क्योंकि ये ट्रांजिशन के बाद में फिर नया सिस्टम ये रीफ्रीज होगा, फिर कुछ दो चार ऐसी घटनाएं हो जाएंगी कि फिर हमको अनफ्रीज करना पड़ेगा, फिर ये ट्रांजिशन फेज, ये वाला जो ट्रांजिशन फेज है डीफ्रीज होगा। क्योंकि याद रखिए SOP is a dynamic nature, SOP का डायनामिक नेचर है, it keeps changing, keeps changing, keeps changing, मतलब नई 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 घटनाएं जैसी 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 होती जाएंगी, if then if then if then, तो उसमें चीजें जुड़ते जाएंगी, जुड़ते जाएंगी, जुड़ते जाएंगी। और we have to be in a constant stage of flux. Flux यानी चेंज, कॉन्स्टेंटली हमको इस स्टेज में ही रहना पड़ेगा। न कंप्लीटली अनफ्रीज्ड हम कभी बन सकते हैं, पूरा सॉलिड बर्फ, ना हम कभी पूरी तरह से पानी बन सकते हैं। हमको इस ट्रांजिशन फेज में अपनी बची हुई जिंदगी बितानी है, क्योंकि ये हमेशा चेंज होते रहता है। ये बर्फ से पानी बनेगा, पानी से बर्फ बनेगा, बर्फ बर्फ से पानी, ये कांस्टेंट चेंज ये, आ, हमको झेलते रहना पड़ेगा। Because this is the truth of life. अभी जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, this is the truth of life. Who wants change? कौन चाहता है ज्यादा business चाहिए? सर मैं चाहता हूं, मैं चाहता हूं, सबके हाथ उठे, मैं चाहता हूं, मैं चाहता हूं। चलो अगर हम चेंज चाहते हैं तो इसके लिए ये ये करना पड़ेगा। हम्म, कौन इसको करेगा? कौन चेंज होना चाहता है? कल से SOP के हिसाब से चलना, कौन चेंज? देखो लोग कैसे भाग जाते हैं यहां वहां। ना यहां पर आपकी लीडरशिप है, यहां पर आपकी लीडरशिप है जो इन सब को साथ में रखते हुए, एक दो लोग छोड़ के चले गए तो चले गए, कोई बात नहीं, इन सब को साथ में रखते हुए, ये इस बात को समझते हुए, बिना डिस्टर्ब्ड होते हुए, क्या युद्ध में सिर्फ कौरव ही मारे गए, पांडव नहीं मारे गए? पांडव भी बहुत मारे गए।
कौरव भी मारे गए, बट अंततः पांडवों की जीत हुई, बिकॉज उनका इरादा नेक था। आपका इरादा नेक है, आप कंपनी को अपग्रेड करना चाहते हैं, कंपनी अपग्रेड होगी तो business बढ़ेगा, कंपनी अपग्रेड होगी तो इंसेंटिव्स बढ़ेंगे, कंपनी अपग्रेड होगी तो इनकम बढ़ेगी, सब कुछ बढ़ेगा, ओहदा बढ़ेगा, सब कुछ बढ़ेगा, टर्नओवर बढ़ेगा, ज्यादा कंफर्टेबल लाइफ रहेगी, सब कुछ रहेगी। उसके लिए यहां से हमको गुजर के जाना ही पड़ेगा। ये चेंज नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए। ये चेंज नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए कि आग का दरिया है और डूब के जाना है। राइट? ये शेर का जो है, जो मैंने ओरिजिनल शेर का मर्डर करके यहाँ पे नए तरीके से सिखाया, लेकिन कुछ चीजें शेरो शायरी से बड़े अच्छे से समझ में आ जाती है कि ये इश्क नहीं आसान। इश्क किस चीज का है? इश्क है कि कंपनी को बड़ा बनाना है, इश्क यह है कि कॉर्पोरेट बनाना है, इश्क यह है कि अपने पूरी की पूरी टीम को अगले लेवल पे लेकर के जाना है। ये इश्क नहीं आसान, यूं समझ लीजिए कि आग का दरिया है और डूब कर जाना है। So again it's all your leadership, it's all your leadership. कहने को अगर आपका, हाँ
सर आपका सर आपका वो चेंज का कोट बहुत बढ़िया है, change is painful in the beginning.
हाँ, यस, ये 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 पीएमबी जो है, मैं अगला पॉइंट पे आने ही वाला था। Yes, change is always painful in the beginning, ये वाला एरिया है, it is always painful in the beginning, it is messy in the middle. ये पीएमबी जो है ये वही है। तो चलिए डॉक्टर शिल्पा आप ही बता दीजिए, pain is
Pain is painful in the beginning, messy in the middle.
changes, sorry sorry changes, changes, हाँ,
हाँ, change change is painful in the beginning, messy in the middle, but very beautiful at the end.
hmm hmm very beautiful at the end, yes, ये जो है again a very wonderful statement. Change is always painful, ये बहुत पेन में है। यहाँ पर युद्ध होता है तो कितने लोग घायल हो जाते हैं, पर धीरे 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 समझ में आ जाता है, and it's always beautiful in the end. ये ये हमारी कोई पर्सनल लड़ाई भी हो सकती है, वजन कम करना है, आप comfort zone में है, अब डाइट बता दिया, एक्सरसाइज बता दिया, अब एक्सरसाइज जब हम करते हैं, दो दिन साइकिलिंग करके देखो कैसे हड्डियां चरमराती हैं और जॉइंट्स जो है वो creaking bones and groaning joints, ये क्या हालत होती है यहाँ पर। बट बट जब अधिक बहुत ज्यादा आपके थाइस दुख रहे हैं, बहुत ज्यादा आपका बदन दुख रहा है, उस पॉइंट पर अधिकतर लोग एक महीने के अंदर जिम की सदस्यता छोड़ करके वापस यहां पर आ जाते हैं। Again it's it's not only related to business, it is related to personal life also.
यहां पर जब मैक्सिमम पेन है, दर्द है, और फिर अगले दिन सुबह उठा और दर्द है और जिम जाना है, ये किताब पढ़नी है, ये किताब पढ़नी है, आज 20 पेज कंप्लीट करने हैं, इट्स पेनफुल, लेकिन दर्द तो सहना पड़ेगा। आज का छोटा दर्द सह लो तो कल का बड़ा दर्द नहीं सहना पड़ेगा, दर्द तो सहना पड़ेगा। You have to go through that process, you have to go through that. उस धर्म युद्ध से तो भिड़ना ही पड़ेगा। इसके लिए हो सकता है मेरे 2-3 दोस्तों की संख्या कम हो जाए, but what you lose in the process of doing something big is worth losing. ये सेंटेंस लिख लो, what you lose in the process of doing something big is worth losing, is worth losing. अब देखिए एक बहुत सुंदर, देखिए सिंप्लिसिटी का क्लासिक एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूं। ये देखिए इस किताब में, प्रिंसिपल्स में, ये जो किताब मैंने आपको दिखाई, ठीक है, अगर आपको वो एक पार्ट आग का दरिया वाला अगर समझ में नहीं आया होगा, again I am talking about the mindset कि जब आप ये सब करेंगे, SOPs लिखेंगे, SOPs लिखवाएंगे, ये सब करेंगे, तो पूरी नौटंकी जो आपकी कंपनी में चालू होने वाली है उसको मैनेज कैसे करना, ये मैं बता रहा हूं। ये देखो रे डैलियो ने कितना सिंपल, और मैं सिंप्लिसिटी का कायल रहता हूं। रे डैलियो ने बोला कि आपकी कंपनी इस तरीके से बढ़ती है, ऐसा कर्व घुमाया, this is the audacious goal, यानी ऑडेशियस यानी बड़ा हिम्मत वाला गोल। यहां पे आपको पहले फेलियर मिलेगा, यहां पे फेलियर मिलेगा तो कुछ लर्निंग प्रिंसिपल्स आपको समझ में आएंगे कि यार अच्छा ये करने से साला फेलियर मिलता है, ऐसा करने से फेलियर मिलता है, ऐसा भी करने से फेलियर मिलता है, और ऐसा करके ऐसा भी करने से फेलियर मिलता है। टीम मेरे को गालियां दे रही है, कस्टमर्स मेरे को गालियां दे रहे हैं, पर मेरे को लिए, मेरे लिए सीखने वाली बात क्या है, मेरे लिए सीखने क्या है, धर्म युद्ध चालू हो चुका है, मेरे लिए सीखने वाली बात क्या है, मेरे लिए सीखने वाली बात ये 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 है कि इस तरीके से बल्ब नहीं बनता है। थॉमस एल्वा एडिसन को 10,000 तरीके पता थे जिससे बल्ब नहीं बनता, उसने उसकी फिक्र नहीं की, उसको वो एक तरीका चाहिए था जिससे बल्ब बन जाए। लर्निंग प्रिंसिपल्स, फिर आप इंप्रूव करते हो और मोर ऑडेशियस गोल की तरफ आप आगे बढ़ते हो। एक सिंपल कर्व में, एक सिंपल कर्व में देखिए क्या क्या ये है। अगर आप चाहेंगे तो इसकी स्लाइड्स मैं आपको दे दूंगा, अगर आप नोट करना चाहते हैं तो आप नोट कर लीजिए। एंड दिस इज हाउ, देखिए ये लेवल कहां था, देखिए अगर हम देखें एक्स और वाई ग्राफ बनाए, ये लेवल यहां पे था, और अब अगला लेवल कहां पर आया, अब अगला लेवल कहां पर आया। Let me get into the next one. ये देखिए, सो सिंपल, सो सिंपल, इससे सिंपल और क्या हो सकता है। देखिए इतना बड़ा आदमी दिस रे डैलियो, प्रिंसिपल ने ऐसे डायग्राम से सिखाया, और मैं कायल हो गया इस ऑथर का, मैं मोहब्बत में पड़ गया इस ऑथर से, प्लेटोनिक ऑफ कोर्स, बट ये जो है इस प्रकार से ये हमारी कंपनी जो आगे बढ़ती है। हम अगला गोल लेते हैं तो ये फिर अगेन यही करवाएगा, हम अगला गोल लेते हैं फिर यही करवाएगा। टाटा ने नैनो बनाया, फिर उनको समझ में आया क्या चला क्या नहीं चला, फिर ऊपर बढ़े। सो देखिए यहां पे आए, फिर और ऊपर बढ़े, फिर और ऊपर बढ़े, और इस प्रकार से हमारी जिंदगी चलती रहती, चलती रहती, चलती रहती। याद रखिए दोस्तों, याद रखिए दोस्तों, कुछ लोग कहते हैं कि life is a marathon, business is a marathon, long term life is a marathon. मैंने कहीं पर पढ़ा था कि लाइफ एक मैराथन नहीं होती कि आप सेम स्पीड पे दौड़ रहे हैं, दौड़ रहे हैं, दौड़ रहे हैं, दौड़ रहे हैं। No, it doesn't happen like that. Life is not a marathon, life is a series of sprints. यानी फर्राटा धावक रहते हैं ना, life is a series of sprints. और business लाइफ का ही एक हिस्सा है ये जो है। यहां पर देखो ये स्लो डाउन हो गया, अब यहां से यहां तक फर्राटा, यहां से यहां तक फर्राटा, स्प्रिंट, फिर ये स्लो डाउन हो गया क्योंकि कुछ नया चाहिए। अब यहां से यहां तक फर्राटा, स्प्रिंट, तेज दौड़ना, फिर यहां पे स्लो डाउन हो गया, फिर यहां से यहां तक फर्राटा, इस प्रकार से ये जो है पूरा चलते रहता है। What a fantastic explanation, कितनी बेहतरीन चीज जो यहां पर मिली। ये क्लास फाइव का बच्चा भी समझ जाएगा, राइट। सो जिंदगी जो है it is not a marathon कि सेम स्पीड में आप बोरिंग तरह से दौड़े चले जा रहे हैं। नो, ऐसा नहीं होता। Life is a series of sprint. फर्राटा धावक की एक सीरीज होती है, फर्राटा दौड़ की एक सीरीज होती है। और जब भी आप कुछ नया करना चाहते हो, अगर आप मैराथन की कांस्टेंट स्पीड में आ गए मतलब आप comfort zone में, बस आगे कुछ खास होने वाला है नहीं। This is what happen. और आपकी स्पीड फिर बढ़ती जाती, बढ़ती जाती, बढ़ती जाती, आपका माइंडसेट बढ़ते जाता है, नौटंकी सहने की आपको कैपेसिटी आपकी बढ़ती जाती है, और टीम को भी समझ में आ जाता है कि सर का इरादा नेक है, मैडम का इरादा नेक है। और नेक्स्ट टाइम जब आप कुछ नया लेकर के आते हैं उनकी एक्सेप्टेबिलिटी बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, और आपकी स्पीड भी बढ़ती जाती है। अब देखिए, such a wonderful thing. Now this is, अब ये पूरे कर्व्स ही हैं, this is the most important curve, this is the most important curve कि यहां से जब आप इस स्थिति में हो तो यहां से यहां आप कितने तेजी से उभरते हैं और आगे बढ़ते हैं। This is the most important phase. यहां से कुछ लोग जो है डायरेक्टली यहां चले जाते हैं, पर यहां से इसको इंप्रूव, सीख करके इंप्रूव करके आगे बढ़ते जाना, इस बात से कंप्लीट, इस बात को कंप्लीटली इग्नोर करते हुए और एक्सेप्ट करते, सॉरी, इस बात को कंप्लीटली एक्सेप्ट करते हुए कि उस समय कुछ कस्टमर्स नाराज होंगे, इस पॉइंट पर कुछ कस्टमर्स, अब यहां पे दो कस्टमर से गालियां मिली नहीं कि फट से वो वापस आता है, अरे भैया छोड़ो यार, पहले ही चल रहा था उसको ये बिगड़ गया। अगेन, आप अगर घर को व्हाइट वॉश नहीं कराएंगे, घर का मेंटेनेंस नहीं करेंगे, गाड़ी का जब आप मेंटेनेंस करते हो गाड़ी पूरी बिखरी हुई पड़ी रहती है मैकेनिक की, लेकिन अगले लेवल पे जाने के लिए वो करना जरूरी है, क्योंकि ये चीज अगर आपका कॉम्पिटिटर कर देता है तो कहीं आपसे आगे बढ़ जाएगा। तो ये किताब अगर आप इंग्लिश में पढ़ने के शौकीन हैं तो ये किताब पढ़िए, और इस किताब की सेटिंग भी बहुत बहुत अच्छी है। सब प्रिंसिपल्स एक जगह भी समराइज करके दिए हुए हैं, वो समरी भी अगर आप पढ़ लेते हैं तो भी आपको बहुत मदद मिलेगी, right. And again, this is how you move ahead, this is how you move ahead. पहले आपकी कंपनी जो है वो इंडिविजुअल ड्रिवन रहती है, आप एक सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल रहते हो। जो चार क्वाड्रेंट्स में सिखाता हूं ना, तो उस चार क्वाड्रेंट्स में आप आप जो है self dependent individual driven company रहती है। मैं आपको बोल रहा हूं कि इंडिविजुअल ड्रिवन कंपनी ने आपने जो बोल दिया वो लॉ है। लॉ क्या है जो आपने बोल दिया? India is Indira and Indira is India, ये वाली स्थिति अभी चल रही है, right? Doctor Patel is the dentistry clinic, doctor dentistry clinic is doctor Patel. यहां से इंडिविजुअल ड्रिवन से सिस्टम्स एंड प्रोसेस ड्रिवन में हमको आना है, ठीक है। आगे चार और स्टेजेस हैं, मैं अभी उसकी डिटेल्स में नहीं जाऊंगा। अभी पहले स्टेप से दूसरे स्टेप पे तो आइए। फिर उसके बाद में तीसरा रहता है डेटा ड्रिवन, क्योंकि इतना मार्केटिंग से डेट, मार्केटिंग और मार्केट से इतना डेटा मिलता है, डेटा मिलता है, डेटा ऑफ किसको हमारी नीड की जरूरत है, कहां पे कितना पैसा लगाने की जरूरत है, ये सब डेटा। फिर systems and process plus data, ये नेक्स्ट लेवल रहता है। फिर systems and process plus data plus culture driven, ये आज जो कंपनी जो बन गई है और फॉर एग्जांपल फेसबुक जो है वो अभी कल्चर ड्रिवन में आ गई है, क्योंकि कल्चर से रिलेटेड क्या-क्या वो सही कर रहे हैं नहीं कर रहे उसको लेकर के भयंकर बहस चल रही है ये। और उसके बाद में collective consciousness driven, Tatas, Tatas collective consciousness, how we are making a better world. लोहा तो हम बनाते ही हैं, साबुन तो हम बनाते ही हैं, गाड़ियां तो हम बनाते ही हैं, कलेक्टिव कॉन्शियसनेस, हम टाटा के वजह से एक बेहतर दुनिया कैसे बनी, ये यानी कलेक्टिव कॉन्शियसनेस ड्रिवन, यानी दे मिशन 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 और सिर्फ मिशन, ठीक है, क्योंकि ये सब उनका इतना सेट हो चुका है कि सिर्फ फिर मिशन मिशन और मिशन की बातें करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपकी उम्मीदों पे खरा उतरा होगा और इससे आपकी लाइफ और business में एक पॉजिटिव चेंज आएगा। ये पॉजिटिव चेंज तभी आएगा जब आप इस वीडियो को सिर्फ देखेंगे और सुनेंगे नहीं, बल्कि इसमें कही हुई बातों को अमल में भी लाएंगे, क्योंकि एक्शन लेने से ही आपको लाइफ में रिजल्ट्स मिलेंगे। किसी भी अन्य जानकारी के लिए, हमारे दूसरे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स के लिए, हम और आप लॉन्ग टर्म कैसे जुड़ सकते हैं, इन सब की जानकारी के लिए यहाँ पर दिया हुआ जो हमारा वेबसाइट पोर्टल है Ajay Shesh डॉट इन, उस पर जाएं और सभी जानकारी आपको मिलेगी। आपके उज्जवल भविष्य की, business की लाइफ की मैं कामना करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।